आप देख रहे हो ये सारे exam में आई हुए हैं और house property में examiner सोचता है क्या दू बच्चों को करने के लिए क्या दू बच्चों को करने के लिए जिससे की सवाल रुख जाए तो बस एकी चीज नजर आता है उनको interest इसलिए हर सवाल में वो घुमा फिरा के interest देगा चलिए सर आज आते हैं कहता है Mr. X है on a house municipal value 75 rent fair rent 90 का during the year previous year use on residence चून के लिए ये खुद रहता है let out for residential purpose जुलाई से यानि सर ये concept कुछ-कुछ याद आ रहा होगा आपको बोलता है जून तक हम खुद रह लेते हैं बाकी हम क्या देते हैं रेंट पे तो कौन सा वाला केस याद आ है हमने करा था है टेकन 1st April 2017 को लिया गया construction house completed हो गया 19 में जाके सर उसके बाद कहता है no part loan has been repaid अभी तक नहीं paid किया find out the income from house property तो देखो कितना आसान सवाल ये भी paper में आया हुआ है तो mv sir question में mv कितना दे रखा है 75,000 सर question में fr भी दे रखा है 90,000 रुपए मैंने format लगता है ज्यादा बड़ा बना लिया standard rent not applicable आपको पता है सर expected rent आ जाएगा कितने का 90,000 रुपए का sir 8RR check कर लेंगे sir 8RR कितने का किराय पे दिया इसने 8,000 या 9,000 8,000 8,000 के हिसाब से कहता है sir मैं खुद रह रह रहा हूं इसमें और कब से कब तक रहता हूं मैं जून तक यानि April माई और जून बाकी 9 महिने तक यहाँ पे था तो कितने आ जाएँगे 72,000 रुपए ठीक है sir अब इसके बाद हमारा मुंसिपल टेक्स अब जीए भी जीए भी क्या हैगा इसमें बताईए क्या यहाँ वेकेंसी का केस है क्या नहीं है वो वेकेंसी में higher lower वाला कॉंसर्ट बदल जाता था कई बार क्या ले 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 थे थे कई बार lower वाल अब वेकेंसी यह वेकेंसी का तो हमारा पार्ट है ही नहीं सर ठीक है न हमारा वेकेंसी का पार्ट यह नहीं है तो normally हमारा दे रखा है यहाँ पर 9 महिने होंगे 8 महिने होंगे एक मर यह चेक करो 8000 into 9 9 बनेंगे 10 कहता है on residence up to June 8 ही बनेंगे नहीं 8 कैसे बनेंगे भाई आप तो कम कर रहे हो एक मेंट चेक कर लेते हैं मैंने question में कुछ गलत तो नहीं type किया नहीं ठीक है ठीक है 9-1 बनेंगे तो sir यहाँ पर देखा जाए तो ऐसे situation में हमेशा higher लेना अगर vacancy का case होता है तब lower लेते हैं और जो भी depend करता है अगर vacancy का case नहीं है तो भाईया higher ही चलेगा तो GAV higher आ जाएगा 90,000 इन बातों को आपको ध्यान रखना है क्योंकि थोड़ा confusion करता है बच्चो को तो मेरी पिछली वीडियो को और इस वाले वीडियो को बड़े ध्यान से देखो को तो आपको clear हो जाएगा फिर minus में MT सर, MT कितने का है MT 9,000 का कहां की चाफी मेरे पास नहीं है उसके तो सर यह आ जाएगा minus करें 81 यह क्या आ गया सर NAV आ गया minus करो 24A फिर सर, minus करो 24B अब 24A कितना आएगा सर, 30 पर 30 जो 24,300 अब सबसे main part जो examiner जानना चाहता है और मैं भी चाहता हूँ हर सवाल में यह पूछा जाए ताकि बच्चा कम से कम तो थोड़ा concentrate होके पढ़े इस chapter को कहता है सर मैंने एक लोन लिया April 17 में कब लिया 142,000 17 में मैंने एक लोन ले लिया कोई बात नहीं कितने रुपे का लोन लिया ये मुद्दा है सर इसने लोन ले लिया 2,00,000 रुपे का सर 2,00,000 का लोन तो ले लिया कहता हाउस construct 31,05,2019 सर 2019 में हमारा घर बनके तयार हो गया कब 31,05,2019 तो जिस साल घर बनके तयार हुआ है वो वाला year रहा होगा 19,20 यारी सर 19,20 में तो हमने claim कर लिया होगा 19,20 में हमने claim कर लिया होगा तो PCP की अगर बात करें तो हमारा PCP countable जो होगा वो होगा 31,3,20,2018 या उननिस उननिस यानि सर इसका मतलब यहां से लेके यहां तक का PCP का पार्ट माना जाएगा सर हमारा current year क्या है सर current year 19,20 है जो की चली रहा है यही है 19,20 की बात कर रहे है current year में घर बना तो यह PCP है कितने मैंने 17 current year 20 अच्छा हाँ current year 20,21 होगा यह हमारा current year की अगर मैं बात करूँ तो that is current year हमारा 20 और 21 ठीक है सर यानि यहां के बाद तो हमने deduction लेना चालू किया होगा इससे just before रहेगा पहले यह बात आपको समझ में आया कि यहां से यहां count करना है तो 17 से 18 और 18 से 19 यानि कितने महिने again 24 महिने examiner आपको आसान आसान सवाल दे रहा है 24 महिने दे के अब सर लोन कितने का है फटाफट निकाल लो 2 लाख और 2 लाख पे कितने परसेंट 10 वटे में 100 कितने 24 वटे में 12 कितने महिने 1 वटे में 5 कितने आगे सर आठ हजार PCP जिसका डिड़क्शन मिलेगा आठ हजार जमा प्लस और सर करेंट इयर का भी तो लेंगे करेंट इयर का कितना लेंगे सर दो लाग पे सीधा सीधा 10% देट इस हमारा आजाएगा बीस हजार तो सर बीस हजार ये आ गया 28,000 रुपए टोटल आ गया 700 क्यों अच्छा माइनस माइनस करके 28 700 नेगेटिव पॉजेटिव पॉजेटिव तो सर ये आ गया IHP किसी को दिक्कत देखो दो सवाल कर लिए हमने फटा फट से किसी को कोई दिक्कत किसी को कोई परेशानी आ गया